Hello everybody, welcome to Everest Coaching Institute. चलो बच्चों, अब हम प्लस टू मैक्रो Economics का जो Money चैप्टर है उसकी हम वीडियो करने लगे हैं। ये वीडियो पूरा का पूरा चैप्टर मैं आपको एक ही वीडियो में डिस्कस कर रही हूँ, ताकि आप एग्ज़ाम से पहले ही आपको जब क्विक रिवीजन चाहिए चैप्टर की तब आप इजीली इसको कर सको। तो चलो शुरू करते हैं। अब देखो, पहले हम बात करेंगे Money की। Money क्या होती है? Money बेसिकली Money एक लैटिन वर्ड से डिराइव किया गया है वर्ड, जो वर्ड है हमारा मोनेटा। आपने जैसे पढ़ा था प्लस वन में माइक्रो Economics में मैक्रो का वर्ड, मैक्रो Economics में मैक्रो का वर्ड जो है हमारा ग्रीक वर्ड से डिराइव हुआ है। तो ये जो मोनेटा वर्ड है ये लैटिन वर्ड है, ये ध्यान रखना, ठीक है। और ये लैटिन वर्ड का मतलब क्या है, मोनेटा का मतलब क्या होता है? Moneta means coin, right. So money is a medium of exchange for various goods and services in the economy. जो Money जो है यूनिवर्सल एक ये पूरे इकोनॉमी में हमारी या पूरे वर्ल्ड वाइड ये Money जो है एक एक्सेप्टेड जो है गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट किया है सबने कि it is a medium of exchange for goods and services in the economy. हमने जो गुड्स एंड सर्विसेज बनाई हैं उनकी एक्सचेंज जो हो रही है वो पैसे के बदले में हो रही है, Money के बदले में हो रही है। तो ये जो Money है ये डिफर वेरी करेगा, डिफरेंट कंट्रीज़ का डिफरेंट होगा, गवर्नमेंट्स और कंट्रीज़ के अकॉर्डिंगली वो वेरी करेगा, ठीक है। जैसे इंडिया में जो Money किस टर्म्स में यूज़ होती है, रुपीज़ में होती है। यूएस में किस टर्म्स में होती है, डॉलर्स में होती है। और येन किस कहाँ होती है, जापान में। ऐसे ही अगर आप देखोगे दुबई में दिनार होता है, यहाँ पे इंग्लैंड में पाउंड होता है, यूरोपियन नेशंस में यूरो होता है। तो अलग अलग नेशंस की अलग अलग उनकी अपनी Money को वो डिनोट करते हैं अलग अलग टर्म्स में, तो वो होता है हमारी Money, ठीक है। अब है कि Money कैसे आई, एवोल्यूशन ऑफ Money. देखो Money की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि हमने कोई भी चीज़ है वो एक इंसान के पास इतनी वो नहीं कैपेसिटी है कि वो सारी गुड्स एंड सर्विसेज खुद ही बना ले। सो, उसको कोई जो चीज़ें हैं ख़रीदनी है, एक्सचेंज फैसिलिटेट करने के लिए हमारे को Money की एवोल्यूशन हुई है, ठीक है। पहले क्या होता था, पहले जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस होते थे या एनिमल्स होते थे वो एक्सचेंज के लिए काम आते थे। फिर लेटर ऑन सॉल्ट यूज़ होने लगा, और उसके बाद में विद टाइम मतलब डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हमारी पहले यूज़ हुई और उसके बाद में लास्ट में हमारी Money क्रिएट हुई है।
और जो एक एक्सेप्टेड मीन माना गया है एक्सचेंज के लिए, ठीक है। अब बात आती है ये जो एवोल्यूशन ऑफ Money है, ये पहले क्या था और अब क्या है। पहले बार्टर सिस्टम से शुरू हुआ, बार्टर सिस्टम था, फिर गोल्ड सिल्वर कॉइन्स आए, फिर अलॉय मेटल कॉइन्स आए, फिर पेपर Money जो हम आज भी यूज़ करते हैं, पेपर Money है, फिर प्लास्टिक Money अगेन हम आज भी यूज़ करते हैं, और इलेक्ट्रॉनिक Money. तो ऐसे ऐसे जो Money ने है, Money है, उसने अपनी चीज़ मतलब एक्सचेंज करने के लिए जो था Money ने अपनी फॉर्म चेंज की है, ठीक है। अब हम बात करेंगे बार्टर सिस्टम की। बार्टर सिस्टम के ऊपर आपको क्वेश्चन आ जाता है बच्चों प्लस टू में, तो ध्यान से इसको कर लो। इसकी लिमिट, इसकी जो लिमिटेशंस भी पूछ लेते हैं, and what is barter system ये पूछा जाता है आपसे एग्जाम में, तो इसको केयरफुली कर लो। जो सबसे पुराना मेथड हमारा यूज़ होता है एक्सचेंज के लिए वो कौन सा है, वो बार्टर सिस्टम है। ये आपको एमसीक्यू में भी आ सकता है कि सबसे ओल्डेस्ट मेथड कौन सा है ट्रेड के लिए, वो हमारा बार्टर सिस्टम है। तो पहले क्या होता था, traders and exchangers exchange goods through spices, tea, food, weapons and animals, and later salt was use as a basis of change. ये आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि पहले कौन सी चीज़ें यूज़ होती थी, तो पहले हमारी स्पाइसेस, टी, वुड, वेपन्स या एनिमल्स यूज़ होते थे, और उसके बाद में क्या आया, सॉल्ट आया। जब तक सॉल्ट था तब तक Money हमारी नहीं यूज़ होती थी, was not use as a medium of exchange. तो बार्टर सिस्टम ही होता था। बार्टर सिस्टम का बहुत बड़ा फ़ायदा था, जब लोगों के पास पैसा नहीं होता था, पैसा नहीं है हाथ में, तो वो गुड्स के बदले में गुड्स एक्सचेंज कर लेते हैं। जैसे इसकी एग्जांपल है rice is, rice is exchange for goods shows. ये मैंने सिर्फ आपको एग्जांपल दिया, आप कोई भी चीज़ जैसे आज भी बार्टर सिस्टम प्रेवलेंट है, आपने देखा होगा गली में वेंडर्स निकलते हैं, वो स्टील के बर्तनों के लेडीज़ नॉर्मली होती हैं, स्टील के बर्तन के एक्सचेंज में वो पुराने आपके क्लोथ्स लेते हैं। तो मतलब ये कहीं कहीं पे चीज़ें आज भी हो रही हैं, कुछ फॉर्म में ये आज भी हो रही हैं। ये जैसे मैंने आपको एक मैंने पिक लगाई है, इसमें बार्टर सिस्टम में क्या है, पर्सन ए है, पर्सन बी है। पर्सन ए पर्सन बी को क्या बेच रहा है, यूटेंसिल्स, बर्तन बेच रहा है, और पर्सन बी पर्सन ए को यूटेंसिल्स के एक्सचेंज में क्या दे रहा है, फूड दे रहा है। ये देखो वो फूड दे रहा है पर्सन बी, और पर्सन ए आपका जो है वो यूटेंसिल्स दे रहा है। तो ये ऐसे इन दोनों की एक्सचेंज हो रही है, ये एक्सचेंज हो रही है without money. This is an example of barter system, ठीक है। अब है इसकी लिमिटेशंस क्या है बार्टर सिस्टम की, और क्यों हम ये बार्टर सिस्टम ख़त्म क्यों हुआ है। जो बार्टर सिस्टम है यहाँ पे सबसे बड़ी लिमिटेशन जो थी बार्टर सिस्टम की वो है डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स। अब बेटा ये डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स क्या होता है, देखो मैंने आपको बताया, जैसे अभी मैंने लास्ट स्लाइड में मैंने आपको दिखाया था कि बार्टर सिस्टम में एग्जांपल दी थी आपको, rice is exchange for shoes, या हमने दो पर्सन पिक में आपको दिखाया था A and B two person है, वो एक्सचेंज कर रहे हैं, क्या वो यूटेंसिल्स के बदले में फूड एक्सचेंज कर रहे हैं। सो, इसके लिए क्या आपको बार्टर सिस्टम में क्या है, आपको एक पार्टी ढूंढनी पड़ेगी जिसके प्रोडक्ट में आप इंटरेस्टेड हो और जो आपके प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड है। जैसे जब आप यहाँ जहाँ पे हमारा यूटेंसिल्स और फूड की एक्सचेंज हो रही है तो आपको एक जिसने मान लो पर्सन ए ने यहाँ पे यूटेंसिल्स देने थे अपने, तो उसको एक उसको फूड की ज़रूरत है, तो उसको एक सुपर पार्टी ढूंढनी है, सुटेबल पार्टी ढूंढनी है जो उसको फूड प्रोवाइड कर सके। So this is very difficult, क्योंकि वो पार्टी जिसको बर्तन भी चाहिए हो और वो पार्टी आपको फूड देने के लिए तैयार है। सो, ये चीज़ जो बहुत दिक्कत क्रिएट करती थी, जो बहुत ज़्यादा हमारी इसका एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है कि हमें एक परफेक्ट पार्टी ढूंढनी। सो, इसलिए इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए बार्टर सिस्टम ख़त्म किया गया और धीरे धीरे Money की इंट्रोडक्शन हुई। Then comes lack of common unit of value. Common unit of value means, अब देखो जैसे मैं उस पार्ट उस मैंने एग्जांपल में बोला कि यूटेंसिल्स के बदले में फूड एक्सचेंज हो रहा है। अब यूटेंसिल्स कितने हैं और उसके बदले में हमारे को कितने फूड मिल रहे हैं। मान लो यूटेंसिल्स आपके बड़े बड़े आपके वर्थ रुपीज़ आज की डेट में वर्थ रुपीज़ थाउजेंड है और जो फूड है वो वर्थ रुपीज़ टू हंड्रेड है। तो वो कहता है कि मेरे को तो अगर पूरे के पूरे थाउजेंड रुपीज़ के अगर आप यूटेंसिल्स दोगे तभी मैं आपको टू हंड्रेड का फूड दूंगा। उस टाइम Money तो थी नहीं, पर ये मैं सिर्फ आपको एग्जांपल दे रही हूँ कि मीन्स फूड अब यूटेंसिल्स की क्वांटिटी ज़्यादा है और फूड उतनी क्वांटिटी की नहीं है, तो कॉमन यूनिट नहीं आता था, हमें वैल्यू नहीं पता चलती थी, इसलिए हटाया गया। Then comes this difficulty of storage of savings and transfer of savings. अब बार्टर सिस्टम में सेविंग्स क्या होती थी? <clears throat> बेसिकली बार्टर सिस्टम में सेविंग्स होती थी हमारी गुड्स एंड सर्विसेज। जो हम गुड्स बना रहे हैं वही हमारी सेविंग्स होती थी, हम उनको ही स्टोर करेंगे। अब मान लो किसी ने आपको बोला कि मैं आपसे वीट ले लूँगा आफ्टर थ्री मंथ्स, मतलब in exchange of you can say anything X commodity के एक्सचेंज में उसने वीट लेनी है, तो आपकी वीट तैयार होगी, कट भी गई, सब कुछ हो गया, पर उसका एक्स कमोडिटी तैयार नहीं हुई। ही सेज कि थ्री मंथ्स के बाद में मैं आपसे लूँगा। वो थ्री मंथ्स के लिए वीट को स्टोर करना एक दिक्कत है, को आपको प्रॉपरली स्टोर करना पड़ेगा, कहीं से वो डैमेज ना हो बारिश से, आपको क्या उसको कीड़ा वगैरह ना लगे, कुछ ना हो, सब चीज़ों से, इंसेक्ट से, सब चीज़ों से बचाना पड़ेगा। दूसरा है ट्रांसफ़र करना सेविंग्स, मीन्स चलो ठीक है स्टोर तो कर लिया, अब जो पार्टी है वो दूर रहती है, कई थाउजेंड हंड्रेड किलोमीटर्स दूर रहती है, तो हंड्रेड किलोमीटर्स दूर आपने इसको ट्रांसफ़र भी करना है सेविंग्स को, मीन्स गुड्स को, मीन्स वीट को आपने वहाँ तक पहुँचाना भी है, तो ये दिक्कत आती थी आपकी बार्टर सिस्टम में। Then comes difficulty of contractual payments और फ्यूचर पेमेंट्स। कॉन्ट्रैक्चुअल और फ्यूचर पेमेंट्स या आप डेफर्ड पेमेंट्स कह देते हो। उसमें क्या है कि जैसे देखो किसी ने आज काम किया और वो कहता है मेरे को तीन महीने बाद में इसकी सब मतलब इसकी एक्सचेंज चाहिए, मेरे को तीन महीने बाद में आपको कोई चीज़ देनी है। सो वो अब आज उसने काम किया है और थ्री मंथ्स के बाद में आप उसको उसकी पेमेंट करोगे, एक्सचेंज करोगे गुड्स, तो वो जो बहुत डिफ़िकल्ट आती थी जो कॉन्ट्रा जो फ्यूचर पेमेंट्स करनी है कि फ्यूचर में उस टाइम उस चीज़ की वैल्यू कितनी है वो नहीं पता चलती, तो ये डिफ़िकल्टी आती थी। And last comes lack of divisibility. Lack of divisibility में वो क्या बोलता है बेटा, वो कहता है कि जैसे मान लो मैंने आपको पहले एग्जांपल दी थी कि थाउजेंड रुपीज़ का फूड और सॉरी थाउजेंड रुपीज़ के यूटेंसिल्स और टू हंड्रेड रुपीज़ के गुड्स है, फूड है, वो एक्सचेंज हो रहा है। अब वो पर्सन जो पर्सन बी है वो कहता है कि मैंने थाउजेंड के ही गुड्स लेने हैं तब मैं टू हंड्रेड का फूड दूँगा। वो कुछ आपका जो थाउजेंड के जो गुड्स हैं वो एक ही मान लो आपका एक कुकर है वो थाउजेंड रुपीज़ का pressure cooker. So it is very difficulty आप डिफ़िकल्ट कि आपने उसके बदले में जो उसे कमोडिटी लेनी है, जो आप फूड ले रहे हो दो सौ रुपये का उससे फूड जो ले रहे हो, आप कुकर को जो प्रेशर कुकर है उसके ये तो नहीं बोलोगे इकल्ला तू उसका ढक्कन ले ले और मैं उसको नीचे वाला पॉट नहीं दूँगा, ऐसे नहीं होगा ना, डिवाइस आप उसको डिवाइड नहीं कर सकते। सो बार्टर सिस्टम में ये दिक्कत आती थी जो आपकी, इसलिए बार्टर सिस्टम को एलिमिनेट किया गया और जो आपकी Money इंट्रोड्यूस हुई। इस बेटा ये पूरे मैंने पॉइंट्स जो आपके साथ डिस्कस किए हैं ये आपको इसकी सेपरेट वीडियो इसी चैनल पे मिल जाएगी, आप वहाँ से पूरा डिटेल में इसके बारे में पता कर सकते हो, पढ़ सकते हो, ठीक है। अब बात आती है गोल्ड सिल्वर कॉइन्स की। मतलब पहले बार्टर सिस्टम था, फिर बार्टर सिस्टम में बहुत सारी दिक्कतें आई जो हमने पढ़ी भी हैं, उन चीज़ों को एलिमिनेट करने के लिए आपकी गोल्ड सिल्वर कॉइन्स इंट्रोड्यूस हुए। पहले हमारे गोल्ड सिल्वर के कॉइन्स यूज़ होते थे, क्यों होते थे? क्योंकि जो गोल्ड सिल्वर कॉइन्स हैं they were hard to come by and could be kept in good condition for a longer period. ये बहुत मुश्किल से मिलते थे हमारे को, ये जो एक मतलब माइन से निकालते थे और काफ़ी हार्ड होते थे और रेयर और एक्सपेंसिव होते थे, और उसके कारण क्या था कि इनको हम यूज़ करते थे। और they were known as old money और you can say ancient money. ठीक है, अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले एमसीक्यू में ओल्ड Money या एंशिएंट Money कौन सी है, वो गोल्ड सिल्वर कॉइन्स है।
देन कम्स स्वर्ण कॉइन्स, जिनको हम कहते हैं गोल्ड कॉइन्स। ये स्वर्ण कॉइन्स जो है वो मिलते भी थे, पूरी कंट्री में बनते भी थे, और ये जो बनते थे गोल्ड से बनते थे and they were very rare and expensive, क्योंकि सोना जो था महँगा था और रेयर था, इसलिए ये कम क्वांटिटी में मिलते थे। जो अगर आपसे कोई डायमेंशंस वगैरह पूछ ले या आपके एग्ज़ाम में आ जाए तो ये जो स्वर्ण कॉइन्स जो थे वो 1.9 सेंटीमीटर वाइड होते थे, और कुमार गुप्ता ने इनके ऊपर अलग ही डिटेलिंग की हुई थी। वो कौन सी की थी, की हुई थी, पैटर्न्स बनाए हुए थे, images of god, scenes from the emperor's life and many tales, काफ़ी चीज़ें उसमें थी जो आपको इनमें मिलती थी। ठीक है, यही चीज़ देखो मैंने जैसे आपको ये एग्जाम्पल में आपको बताई है। ये क्या है, ट्रेडर ए है जो कोका सेल कर रहा है और ट्रेडर बी जो है वो आपको टी सेल कर रहा है। ये दोनों आपस में एक्सचेंज कर रहे हैं, पर वो Money के साथ नहीं एक्सचेंज कर रहे हैं। किस में कर रहे हैं, इसमें गोल्ड यूज़ हो रहा है as a medium of exchange which made the trade possible between the traders. ठीक है, अब बात आती है अलॉय मेटल कॉइन्स की। देखो अभी हमने पढ़ा है जो हमारे गोल्ड सिल्वर कॉइन्स थे वो बहुत रेयर थे और बहुत महँगे थे। सो धीरे धीरे क्या हुआ, और वो गोल्ड, अ, सिल्वर कॉइन्स आपके बंद हुए और फिर मॉडर्न करेंसी बनने लगी जो अलॉय मेटल से बनती थी। इस मॉडर्न करेंसी का अपने आप में कोई यूज़ नहीं, जो गोल्ड सिल्वर कॉइन्स है वो तो फिर भी आपके अच्छे हैं, आज भी अगर किसी के पास होता है तो वो कितना महँगा आपका बिकता है। पर ये जो अलॉय मेटल कॉइन्स है ये क्यों यूज़ हो रहा है, because these are accepted as a medium of exchange. ये एक लीगल टेंडर है जो गवर्नमेंट ने हमारी अथराइज की है कि कंट्री में यूज़ होगा। ठीक है, और आजकल जो कॉइन्स आपके बहुत चीपर मेटल से बनते हैं, इनकी एग्जांपल्स क्या है, nickel, bronze, copper, aluminium, zinc, इन सारे मेटल से बनते हैं, इनको मिला के बनते हैं जिससे हम कहते हैं अलॉय मेटल कॉइन्स। ठीक है, इसके बाद में कॉइन मेटालिक मेटल कॉइन्स के बाद में, अलॉय मेटल कॉइन्स के बाद में पेपर करेंसी जो हमारी आज भी यूज़ होती है, इंट्रोड्यूस हुई। पेपर करेंसी क्या है, ये एक करेंसी नोट्स हैं जो हम यूज़ करते हैं, जो इशू करती है हमारी गवर्नमेंट या सेंट्रल बैंक। ठीक है, और ये एक देखा जाए ये जो मेटल मेटालिक करेंसी जो हमने पहले यूज़ की थी गोल्ड सिल्वर कॉइन्स की, मेटालिक करेंसी किसको बोलते हैं, गोल्ड सिल्वर कॉइन्स को। जो आपकी वो गोल्ड सिल्वर कॉइन्स की करेंसी थी, उसको इसका एक सब्सटीट्यूट यूज़ हुआ है <clears throat> जो हमारी पेपर Money यूज़ हुई है। और पेपर Money आपकी लेस ड्यूरेबल है, इतनी ड्यूरेबिलिटी भी नहीं है इसमें क्योंकि ये फट सकती है। और ये मतलब पर इसमें पोर्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, जैसे आप एक जगह से दूसरी जगह बड़े आराम से लेके जा सकते हो। पेपर नोट्स आपके अलग अलग डिनोमिनेशंस में है, ten rupees, twenty rupees, fifty rupees, hundred rupees, two hundred, five hundred, मतलब डिफरेंट वैरायटीज़ के हैं, डिफरेंट डिनोमिनेशंस के नोट्स हमारे पास अवेलेबल हैं। <clears throat> नाउ कम्स पेपर Money के बाद में प्लास्टिक Money है। प्लास्टिक Money हमारी आज भी यूज़ होती है, अब ले-, आ, आ, बहुत कॉमनली लोग यूज़ करते हैं, जिसके बीच में आपके डेबिट और क्रेडिट कार्ड्स आ जाते हैं। मतलब लोग आराम से परचेजेज अपनी कर सकते हैं इन मेथड्स को यूज़ करके, जिसमें उनको कोई ज़रूरत नहीं पड़ती कि वो कैश को अपने साथ रखें, कैश को साथ में लेके जाने की ज़रूरत नहीं है, वो डेबिट क्रेडिट कार्ड से यूज़ कर सकते हैं। Plastic money means use of technology to carry out digital, digital transactions that can be carried out easy without facing the hassles of visiting the bank every time. हर, हर बारी जब हमारे को बहुत शेड्यूल टाइट होता है, it is very difficult for us to go to, uh, bank and to withdraw our cash, उस केस में आप बैंक क्रेडिट और डेबिट कार्ड्स यूज़ कर सकते हो। बहुत अच्छा रोल प्ले करता है ये। और ये प्लास्टिक Money उस टाइम मतलब इट इज़ सुपर्ब, उस टाइम के लिए बहुत अच्छी है। और ये सिक्योर भी बहुत है। क्यों सिक्योर है? क्योंकि अगर मान लो अगर किसी ने ये कार्ड किसी का गुम गया, गिर गया या चोरी हो गया वट एवर, तो उस केस में वो इमीडिएटली अपने कार्ड को ब्लॉक करवा दो आप, तो आपके वो सेफ रहेगी आपकी Money जो प्लास्टिक कार्ड में है, वहाँ से कोई उसको निकाल नहीं सकता। ठीक है। प्लास्टिक Money के बाद में आती है बारी इलेक्ट्रॉनिक Money की। इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉनिक Money कौन सी है? जो Money जो ऑटोमेटिकली इलेक्ट्रॉनिकली स्टोर्ड होती है आपकी कंप्यूटर्स पे या प्लास्टिक कार्ड्स पे, और जिससे आप गुड्स एंड सर्विसेज के एक्सचेंज कर सकते हो। आ, मतलब इसमें आप कोई भी ट्रांजैक्शंस आप कर सकते हो विद और विदाउट बैंक अकाउंट्स, मतलब बैंकों के साथ और भी और बैंकों के अलावा भी आप घर बैठे कर सकते हो। इलेक्ट्रिक Money, इलेक्ट्रॉनिक Money बहुत यूज़फुल है क्योंकि इसकी कोई फिजिकल फॉर्म नहीं है, इसकी फा-, फिजिकल फॉर्म नहीं है, ये कोई ये एक इंटेंजिबल एसेट है जिसको आप देख नहीं सकते हो, पर इससे आप सारी ट्रांजैक्शंस अपनी कर सकते हो। ठीक है। So this is all about the evolution of money. अब बात आती है यूजेस, रोल या फंक्शंस ऑफ Money की। ये देखो, जैसे आपको पता है, पै-, मतलब कुछ भी एक क्वेश्चन आ जाए, यूजेस आ जाए, रोल आ जाए या फंक्शंस आ जाए, एक ही आंसर है। पहला है आपका मीडियम ऑफ एक्सचेंज। जो Money, जो आपका Money जो है वो इन्वेंट ही इसलिए हुआ था ताकि मीडियम ऑफ एक्सचेंज को इजी कर सके। दूसरा है स्टोर ऑफ वैल्यू और you can say purchasing power. आपको पता चलता है कि आपके पास कितनी Money है, उससे Money, उस Money से आप कितना सामान खरीद सकते हो।
ठीक है। Then comes measure of value. Measure of value जैसे मैंने आपको बताया था, आपको इससे हमें पता चल जाता है Money ने इतनी फैसिलिटी क्रिएट कर दी थी, कर दी है, सब कुछ Money में ही आपका, अ, एक्सचेंज होता है। जैसे आपने मैंगोज़ लेने हैं, टू के जी मैंगोज़ लेने हैं, तो आपको ईजिली पता चल जाता है कि वो आप, अ, मतलब Money की फॉर्म में उसको डिनोट कर सकते हो कि टू के जी mangoes are of rupees one hundred rupees. So आपको पता है कि दो किलो आम अगर आपने लेने हैं तो वो सौ रुपये के आएंगे, ठीक है। और ये स्टैंडर्ड फॉर डेफर्ड पेमेंट्स आप आज ही उसकी कर सकते हो कि हमने आज मतलब आज काम किया या गुड्स लिए हैं उसके फ्यूचर में पेमेंट करनी तो मैंने इतने ही गुड्स लिए हैं या इतने का मैंने काम करवाया, और on the specific date future में जो भी डेट फाइनल हुई है उस डेट को मैंने इतना अमाउंट आपको पे करना है। सो इट ईजी कि हम ईजीली एस्टिमेट कर सकते हैं हमारी फ्यूचर पेमेंट्स के लिए। Then comes basis of credit. अब ये देखो जो ट्रेडिंग होती है, ट्रेडिंग सारी कोई वो कैश बेसिस पे नहीं होती है, वो क्रेडिट पे ही चलती है। तो वो क्रेडिट पे ट्रेडिंग को, ट्रेडिंग की फैसिलिटी को बढ़ाने के लिए ताकि ट्रेड ज़्यादा हो सके, exchange of goods and services within within our country and beyond our country, दोनों एरियाज में ज़्यादा हो सके, उसलिए क्या हुआ है, Money को इन्वेंट किया गया है ताकि वो क्रेडिट को प्रमोट कर सके, हम इजीली उसको आइडेंटिफाई कर सके कि हमने कितने उसको यूनिट्स में कन्वर्ट कर सकें कि हमने कितना जो क्रेडिट पे सामान लिया है और कैसे हमारा ट्रेडिंग चल रहा है। क्योंकि Money ने इतने सारे इंपॉर्टेंट फंक्शंस किए हैं, इसलिए Money को कहते हैं, हम कह सकते हैं Money is what Money does. जो पैसा आज है वही Money पैसा करता है। Money is what Money does. जिस काम के लिए Money को बनाया गया था, इन्वेंट किया गया था, वो Money अपने पूरे फंक्शंस को परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। Then comes forms of Money. Money मैंने जो आपको दो तरीके से क्लासिफाई किए, first is fiat and fiduciary Money and second is full bodied and Money and credit Money. One by one इनको समझते हैं। अभी देखो पहले फिएट Money. फिएट Money क्या है? वो Money है जो इशू करती है, the Money is issued by the order और अथॉरिटी ऑफ द गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट इशू करती है और गवर्नमेंट कहती है कि ये आपका लीगल टेंडर है and you can use it anywhere within the physical boundaries of the country. अपनी डोमेस्टिक टेरिटरी में आप जैसे मर्जी यूज़ करो, Money आपका यूज़ होगा। ये Money इंडिया में जैसे करेंसी है, करेंसी नोट्स हैं या कॉइन्स है, वो लीगल टेंडर है। आप within the domestic territory of the country आप फिएट Money को, उस नोट्स को एंड करेंसीज को, रुपीज़ को और पैसा को आप यूज़ कर सकते हो।
ठीक है। Then comes fiduciary money. Fiduciary money कौन सी Money होती है? जो which is accepted as a medium of exchange due to trust between payer and payee. इसमें दो पार्टीज का आपस में म्यूचुअल ट्रस्ट होता है, इसके बीच में करेंसी नहीं आई है। करेंसी जिसमें आएगी वो फिएट Money है, और जिसमें ट्रस्ट आएगा, जिसके बीच में आपके चेक्स आ जाते हैं, वो सारे किसमें आते हैं हमारे, वो हमारे आते हैं फिडूशरी Money में, ठीक है। और this is an accepted means of payment, क्योंकि इसमें एक तो आपस में दो पार्टीज़ के बीच में आपस में ट्रस्ट है, और इसमें कोई गवर्नमेंट का कोई ऑर्डर नहीं है कि इसको आपने एक्सेप्ट करना ही करना है। ये आपस की दोनों पार्टीज़ की आपस की रजामंदी है। ये तो था हमारा फिएट एंड फिड्यूशरी Money. अब बात आती है full bodied money. Full bodied money क्या है? Full bodied money is a currency in the forms of coins. इसमें सिर्फ कॉइन्स की बात करें फुल बॉडीड Money में, whose commodity value is equal to money value. It is made up of precious coins like gold, silver coins. इसकी देखो, जैसे हम ब्रिटिश रूल में जब इंडिया में पहले सिल्वर कॉइन्स यूज होने शुरू हुए थे, तो वो सिल्वर कॉइन्स का एक सिल्वर कॉइन अगर वन रुपी के है तो उसकी कमोडिटी वैल्यू और जो उसकी आपकी Money वैल्यू वो सेम थी। मीन्स एक रुपए की चीज़ ही आएगी, ऐसे नहीं है कि उसकी कमोडिटी वैल्यू जो ज़्यादा हो जाएगी कि वो सिल्वर का कॉइन है। आज की डेट में फुल बॉडीड और क्रेडिट Money डिफरेंट है, क्योंकि आज की डेट में अगर हम वही गोल्ड सिल्वर कॉइन्स की बात करें तो वन रुपी में एक सिल्वर कॉइन या एक गोल्ड का कॉइन एक्सचेंज नहीं होता है। अगर उस टाइम, अगर मान लो वो उस टाइम भी, अगर ये उस टाइम क्योंकि इतनी Money की इन्वेंशन नहीं थी तो इतना ज़्यादा वो था, तो वहाँ पे सेम वैल्यू होती थी। पर आज के टाइम में क्रेडिट Money है। क्रेडिट Money में क्या है? क्रेडिट Money में जिसमें Money वैल्यू ज़्यादा होगी और कमोडिटी वैल्यू कम होगी। मीन्स आजकल देखो हमारे क्या यूज़ हो रहे हैं, चेक्स यूज़ हो रहे हैं, ड्राफ्ट यूज़ हो रहे हैं, या करेंसी नोट्स यूज़ हो रहे हैं, या कॉइन्स भी जो यूज़ हो रहे हैं। अगर आपका वन रुपी का कॉइन है तो उसकी Money वैल्यू वन रुपी है, वो जिन चीज़ से अलॉय मेटल से बना है उसकी वैल्यू नहीं है। अगर मान लो वो गोल्ड या सिल्वर का बना होगा तो लोग क्या करेंगे, एक रुपए की चीज़ थोड़ा ना खरीदेंगे, तो उसको पिघला के वो सोना के जेवर नहीं बनवा लेंगे, अपने ऑर्नामेंट्स बनवा लेंगे। सो, ये जो चेक ड्राफ्ट्स या करेंसी नोट्स हैं ये भी पेपर के बने होते हैं, उनके ऊपर जितने का अमाउंट हम भरेंगे उसकी वैल्यू है, Money वैल्यू है। अगर अदरवाइज वो पीस ऑफ पेपर है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। So any future monetary claim against an individual that can be used to buy goods and services is known as credit money और you can say bank money, ठीक है।
अब बात आती है फीचर्स ऑफ Money की, कि फीचर्स हमारी जो Money हमने इन्वेंट की है उसके क्या फीचर्स हैं। एक तो जनरल एक्सेप्टेबिलिटी, वो आपका मीडियम ऑफ एक्सचेंज हो गया, वो आप कोई हर कोई मतलब within the physical domestic territory जो सी करेंसी आपकी यूज़ हो रही है उसको जनरली हर कोई एक्सेप्ट करता है। कोई ऐसे नहीं कहता कि मैं अगर आपने कोई चीज़ एक्सचेंज करनी है तो वो Money के बदले में नहीं करेगा। जो लीगल टेंडर गवर्नमेंट ने इशू किया है, ऑथराइज किया है, उसकी जनरल एक्सेप्टेबिलिटी होती है। Then come stability of value. Stability of value means एक रुपये का अगर टेन रुपीज़ का नोट है वो टेन रुपीज़ में ही एक्सचेंज होगा, टेन रुपीज़ की चीज़ के बदले में ही एक्सचेंज होगा। ऐसे नहीं कि फिफ्टीन रुपीज़ की चीज़ आप ले रहे हो और टेन रुपीज़ का नोट दे रहे हो, नो, स्टेबल रहती value. Then transfer, transportability, easy है ट्रांसपोर्ट करने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह जाने, मन करेंसी आप पॉकेट में डाल सकते हो, या आजकल तो वैसे आपकी इलेक्ट्रॉनिक Money या प्लास्टिक का कार्ड्स यूज़ हो गए हैं तो वो ईजीली आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। Money का स्टोर करना भी ईजी है क्योंकि वो जगह कम लेते हैं, कॉम्पैक्ट है। Then कम डिविजिबिलिटी, ये मैंने आपको पहले भी समझाया है कि आराम से आप Money को जितने की चीज़, जितनी की आपने गुड्स आपको ज़रूरत है उसको ईजीली Money को आप डिवाइड कर सकते हो। It is easy to divide, ठीक है। Now comes demand for money. अब डिमांड फॉर Money क्या है? Demand, the quantity for money someone wants to keep in their possession is implied by the desire for it. कितनी हमने अपनी पॉकेट में रखनी है या हमने अपने घर में कितना कैश रखना है वो हमारी, अ, इच्छा के ऊपर डिपेंड करता है। ये जो फाइनेंशियल एसेट है ये बेसिकली आपका जो Money आता है उसमें बैंक डिपॉजिट्स या कैश ही आते हैं, ठीक है। And desire to keep money, जो आपकी बेसिकली हमने पैसे को रखना है अपने पास, उसके ऊपर पीछे हमारे दो मोटिव्स होते हैं, एक ट्रांजैक्शन मोटिव और एक स्पेक्यूलेटिव मोटिव, ठीक है। इन दो कारणों के कारण बेसिकली हम Money अपने पास रखते हैं। Demand for money is often refer to as preference for liquidity. अगर आपसे कोई पूछ ले प्रेफरेंस फॉर लिक्विडिटी तो आपको पता होना चाहिए डिमांड फॉर Money की बात कर रहा है, राइट। अब जो ट्रांजैक्शन मोटिव बात की है, ट्रांजैक्शन मोटिव क्या है कि जो भी हमने कोई ट्रांजैक्शन हमने डिफरेंट करनी होती है पूरे दिन में ही, देखो आपने कितनी गुड्स की एक्सचेंज करनी है, आपने लाइक सिंपल एग्जांपल देनी है, आपने कुछ भी लेना, आपने कंज्यूमेबल चीज़ें, कंज्यूमर्स ने जो है कंज्यूमेबल चीज़ें लेनी है, फ्रूट वेजिटेबल्स या मिल्क बेवरेजेस, कुछ ऐसे जो आपने डेली कंज्यूम करना है, आपको पता है उसके लिए आपको कितना Money आपको रखने की ज़रूरत है। वो ट्रांजैक्शंस के ऊपर डिपेंड करेगा आपकी ट्रांजैक्शंस कैसी हैं।
कैसी नहीं। ऑब्वियसली अगर आपकी इनकम में ज़्यादा है, इनकम ज़्यादा है तो आपकी ट्रांजैक्शंस भी मोटी होंगी और आपकी डिमांड फॉर Money भी ज़्यादा होगी। सो ट्रांजैक्शंस के ऊपर डिपेंड करता है हमारी डिमांड फॉर Money. और दूसरा है स्पेकुलेशन मोटिव। अगर स्पेकुलेशन के लिए अगर आपने कोई काम करना है, किसी चीज़ में आप लगा रहे हो, इन्वेस्ट कर रहे हो, स्पेकुलेशन के लिए करना है, तो आपको पता है आपने कितना Money उसमें लगा रहे हो, आपको कितने Money की ज़रूरत है, ठीक है, जिसमें आपका कितना गेन हो सकता है या लॉस भी हो सकता है एज अ केस में भी। Then come supply of Money. अब देखो अगर कोई आपसे पूछ ले सप्लाई ऑफ Money क्या ये फ्लो कॉन्सेप्ट है या ये कॉन्सेप्ट स्टॉक कॉन्सेप्ट है, तो आपने स्टॉक कॉन्सेप्ट बोलना है, ये एमसीक्यू में आ जाता है। ये क्यों स्टॉक कॉन्सेप्ट है? क्योंकि ये जो है जितनी Money लोगों के पास है एक कंट्री के एक पर्टिकुलर टाइम पे, उसको हम बोलते हैं supply of Money and it is a stock concept. Supply of Money क्या इंक्लूड नहीं करता? इंक्लूड क्या करता है? जो लोगों के पास पैसा है, और क्या इंक्लूड नहीं करता? It does not include stock of Money held by the banking system. जो बैंकों के पास पैसा पड़ा है वो नहीं हम लेते, और जो गवर्नमेंट के पास पैसा पड़ा है हम वो नहीं लेते, ठीक है। Then comes measures of Money supply. Measures are basically there are four measures, M one, M two, M three and M four. तो पहले हम एम वन की बात करेंगे। एम वन को हम नैरो Money भी बोलते हैं, और जो है आपका C plus D D plus O D, where C stand for currency held by the people, both coins as well as paper notes. जो आपके घर में आपके पास कॉइन्स एंड पेपर नोट्स सारे पड़े हैं उसको हम बोलते हैं सी। और डी डी इज मतलब वो करेंसी आ जाएगी, and D D is your demand deposits of the public with commercial banks. Commercial banks के साथ जो हमारे हमारे अकाउंट खुले होते हैं उनके साथ जो हमारे डिमांड डिपॉजिट्स हैं वो सारे जो हमें ज़रूरत है, जब हमें ज़रूरत है तब हम विड्रॉ कर सकते हैं या ट्रांसफ़र कर सकते हैं। And O D is other deposits. Other deposits में कुछ चीज़ें इंक्लूड होती हैं और कुछ चीज़ें नहीं। तो पहले हम बात करते हैं इंक्लूड जौन सी होती हैं। Demand deposits of international financial institutions, जो हमारे इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं जैसे हमारे वर्ल्ड बैंक है या इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड या आईएमएफ जिसको बोलते हैं, उनके साथ जो हमारे डिमांड डिपॉजिट्स हैं, या हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के साथ जो जो, जो हमारे पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के आ, इन आ, जो आपके डिमांड डिपॉजिट्स हैं जैसे नाबार्ड बैंक है उसके डिपॉजिट्स हो गए, या आपके डिमांड डिपॉजिट्स जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के साथ फॉरेन सेंट्रल बैंक्स के हैं या फॉरेन गवर्नमेंट्स के हैं वो सारे आ जाएंगे डिमांड डिपॉजिट्स जितने भी होंगे। और वो क्या इंक्लूड नहीं करता, वो कहता है कि जो deposits of the country's banking system with the Reserve Bank of India, country के बैंकिंग सिस्टम का जो रिजर्व बैंक इंडिया, इंडिया के साथ जो है, आरबीआई के साथ जो है, वो हम डिपॉजिट्स नहीं लेते, या वो जो गवर्नमेंट के जो आरबीआई के साथ हैं वो हम नहीं लेते, ठीक है। इसका मतलब क्या है, कंट्रीज बैंकिंग सिस्टम में जितने कमर्शियल बैंक से जो डिपॉजिट्स हैं आरबीआई के साथ हम वो नहीं लेंगे, ठीक है। यही चीज़ मैंने आपको फ्लो चार्ट से समझाई है। फ्लो चार्ट्स में कि एम वन के बीच में currency of with public, demand deposits of public with commercial banks और अदर डिपॉजिट्स विद आरबीआई। और अदर डिपॉजिट्स विद आरबीआई में क्या क्या आता है, demand deposits with Reserve Bank of public financial institutions, demand deposits with Reserve Bank of foreign central banks and governments और demand deposits of international financial institutions, ठीक है बच्चे, ये सारे आएँगे। देन कम्स, अब बात आती है एम वन हमने डिस्कस कर लिया, अब एम टू क्या होता है। M two is basically M one से बड़ा है। एम वन से बड़ा कैसे है कि M one plus saving deposits with post office saving banks आएँगे। एम थ्री में M one plus net time deposits of commercial banks आएँगे और एम फोर में M three plus total deposits with post office savings organisations excluding national saving certificate वो आएँगे, राइट। ये सिर्फ आपको ज़्यादा डिटेलिंग नहीं है, इतना की है। देन कम्स एम वन और एम टू को हम नैरो Money भी बोलते हैं और एम टू और M three, sorry, M three and M four को हम ब्रॉड Money भी बोलते हैं। ये आपको पेपर में आ भी सकता है, एम सी क्यूज़ में भी आ सकता है कि ब्रॉड Money क्या है और नैरो Money क्या है, ठीक है। और अगर हम देखें तो ये लिक्विडिटी की फॉर्म में आते हैं, सबसे ज़्यादा डिक्रीजिंग ऑर्डर में आता है। सबसे ज़्यादा लिक्विड कौन सा होगा, एम वन, क्योंकि वो करेंसी विद जितनी भी करेंसी है पब्लिक के साथ और ईजीएस्ट ट्रांजैक्शंस हैं। और एम फोर, एम फोर जो होगी वो लीस्ट लिक्विड होगी, क्यों? क्योंकि वो एम थ्री प्लस वो है, उसमें करेंसी नहीं है। सबसे ज़्यादा लिक्विड फॉर्म में करेंसी जिसको आप इजीली यूज़ कर सकते हो। And M three is commonly used measure of money supply. ये अगर आपसे कोई पूछ लेता है, सॉरी, कि कौन सा Money सप्लाई के लिए आपका मेजर कॉमनली यूज़ होता है, वो एम थ्री है, जिसको हम एग्रीगेट मॉनेटरी रिसोर्सेज भी बोलते हैं, ठीक है। अब Money सप्लाई क्या होती है? Money सप्लाई बेसिकली, क्योंकि आपने Money सप्लाई पढ़ना, आपको डिमांड फॉर Money मैंने करवाया, तो Money सप्लाई भी आपसे पूछा जा सकता है। अगर आपको छोटा सा नोट आ जाए Money सप्लाई के बारे में या आपसे एमसीक्यू क्वेश्चन फॉर्म्स में पूछा जाए तो आपको Money सप्लाई पता होना चाहिए। Money सप्लाई में टोटल अमाउंट ऑफ Money जिसके बीच में हमारी जितनी भी टोटल अमाउंट ऑफ Money है जिसके बीच में हमारी करेंसी और डिपॉजिट Money एक इकोनॉमी में एक टाइम के ऊपर जो प्रेजेंट है उसका हम बोलते हैं Money सप्लाई। इसमें आरबीआई इसको कंट्रोल करता है और आरबीआई मेजर करता है और पब्लिश करता है Money सप्लाई को वीकली या फोर्टनाइटली बेसिस इन इंडिया। इंडिया के बीच में हर हफ्ते या पंद्रह दिनों में एक बार जो आरबीआई है वो उसको पब, आ, सब, Money सप्लाई को पब्लिश करता है। सेंट्रल बैंक्स जो है वो कंडक्ट करते हैं मॉनेटरी पॉलिसी, जिसके बीच में हम अपनी Money सप्लाई को एडजस्ट कर सकते हैं। अगर हम Money सप्लाई ज़्यादा होगी इकोनॉमी में तो उसको हम ले सकते हैं, कम कर सकते हैं, और अगर कम है तो ज़्यादा कर सकता है। तो सेंट्रल बैंक, सेंट्रल बैंक के पास मॉनेटरी पॉलिसी है जिसके इंस्ट्रूमेंट्स बहुत सारे हैं जिससे वो अपनी जो Money सप्लाई इकोनॉमी में अकॉर्डिंगली फ्लोट करते हैं। ये कैसे होती है? ये बेसिकली आपकी बाइंग और selling of securities in the open market से होती है। और ये it is an important measurement of monetary policy decision making because money supply is a key variable that drives macro economic performance. अगर आपसे पूछ लिया जाए, पेपर में आ जाए एमसीक्यू में कि कौन सा की वेरिएबल है जो मैक्रो Economics को परफॉर्मेंस को बताता है, इंडिकेट करता है, तो वो आप कौन सा आएगा? वो Money सप्लाई आएगा। ठीक है, अब हम बात आती है suppliers of money. Basically there are three suppliers of money, central bank of countries, commercial bank of commercial banks and the government. तो अब सबसे पहली आती है हमारी सेंट्रल बैंक। सेंट्रल बैंक में जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो central bank of the country है और वो प्रिंसिपल सप्लायर है Money का। सेंट्रल बैंक या आरबीआई का क्या काम है? उसने इशू करनी है करेंसी मिनिमम रिजर्व सिस्टम के हिसाब से। ये ध्यान रखना कि सेंट्रल बैंक ने सिर्फ करेंसी, करेंसी में नोट्स आ रहे हैं सिर्फ, ठीक है। और जो सेकंड सिग्निफिकेंट सोर्स है वो Money सप्लाई का है कमर्शियल बैंक्स, और जो थर्ड मेन सप्लायर है Money सप्लाई का जो सोर्स है वो है गवर्नमेंट। और जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है वो इश्यू करता है वन रुपी नोट या कॉइन्स, वो हर डिनोमिनेशंस की। वैसे मैं आपको बता दूँ, आप लोगों ने तो पता नहीं वन रुपी कॉइन देखे हैं या नहीं हैं, बट आप अपने कभी पेरेंट्स से पूछना, उन्होंने ज़रूर देखे होंगे, उनके टाइम में तो बहुत ज़्यादा होते थे। तो वन रुपी नोट उन्होंने देखा होगा, हो सकता है उन्होंने किसी के पास आपके घर में किसी किसी ने अपने प्रिजर्व भी कवर करके रखा हो। आजकल वन रुपी नोट आपके इशू नहीं हो रहे हैं, ठीक है। अब बेटा अगर आपको एग्ज़ाम में Money सप्लाई का कंक्लूजन पूछ लेते हैं तो you can write this paragraph in it कि Money सप्लाई का एक बहुत मेजर इम्पैक्ट है इकोनॉमी में। Inflation of prices, their demand and supply change the supply of money. Inflation हो रही है, डिफ्लेशन हो रही है, या आपकी डिमांड आपकी Money की कम हो रही है, ज़्यादा हो रही है, उस हिसाब से Money सप्लाई चेंज होती है। In economics.
Money supply pays, plays a significant role in the interest rates and cash flow prevalent throughout the country. ठीक है, Money बहुत सब, Money सप्लाई बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ये हम नेक्स्ट चैप्टर में पूरा डिटेल में समझेंगे। जो हमने इंस्टीट्यूशंस के ऊपर बात की है, ये सप्लायर्स हैं Money के। और क्यों? क्योंकि इनसे ये Money को प्रोड्यूस करते हैं। जैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, उसने करेंसी नोट्स इशू करने हैं, और जो आपकी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है उन्होंने आपकी वन रुपी नोट्स या कॉइन्स जो है वो इशू करने हैं। तो ये जो है एक सिर्फ सप्लायर्स हैं, ये बहुत बड़े सप्लायर्स हैं और ये पूरा ध्यान रखते हैं कि कितनी Money प्रोडक्शन की प्रोड्यूस करनी है हमने इकोनॉमी में, ताकि इन्फ्लेशन या डिफ्लेशन ना हो और proper circulation of money economy में रहे। तो इनके अलग अलग जो इनके फंक्शंस हैं उनको परफॉर्म करने के अलावा एक ये इम्पोर्टेंट फंक्शन भी है। ठीक है। So this is all about today's video. If you find any difficulty, you are most welcome to give your feedback in the comment box. Thanks for watching.